Hello class, welcome back बच्चों। तो मेरे प्यारे बच्चों स्टार्ट कर रहे हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। उससे पहले एक होमवर्क में मैंने क्वेश्चन दिया था बेटा, वो डिस्कस कर लेते हैं। बेटा क्वेश्चन नंबर 57 मैंने आपको होमवर्क में दिया था, तो अब मैं होमवर्क वाले क्वेश्चन की बात करता हूँ। बाबू क्वेश्चन नंबर 57 कहता है following was the balance sheet of A and B who were sharing profit in the ratio of two ratio one as at 31st of March 21। तो बेटा ए और बी दो पुराने पार्टनर हैं, उनका ओल्ड पी एस आर पता है बेटा टू रेशो वन, और आपको बेटा बैलेंस शीट देता है ऑन 31st of March 21। बेटा लायबिलिटी बताता है आपको <clears throat> कैपिटल ए की और बी की 15,000 एंड 10,000 रिस्पेक्टिवली। आपको बेटा क्रेडिटर भी बताता है 32950 के। एसेट साइड आपको बिल्डिंग देता है, plant and machinery, stock, debtor और कैश इन हैंड। मेरे प्यारे बच्चों ना तो कोई UNDISTRIBUTED PROFIT है, ना ही कोई अनडिस्ट्रीब्यूटेड लॉस है, ना ही बेटा कोई गुडविल है बेटा, बुक गुडविल जिसको आपको राइट ऑफ करना पड़े। तो बेटा ये सब इन्फॉर्मेशन मुझे बैलेंस शीट से मिलती है, लेकिन इस बार बैलेंस शीट में कुछ भी नहीं दिया हुआ। बढ़ो आगे। They admit C into partnership on first of April 21 on the following terms. कहता है आपने सी को एडमिट करा पार्टनरशिप में फर्स्ट ऑफ अप्रैल 21 को, कुछ शर्तें बेटा ये हैं। C was to bring 7500 as his capital and 3000 as goodwill for 1/4 share in a firm. बेटा सी पिचहत्तर सौ रुपये कैपिटल लेकर आ रहा है और तीन हज़ार रुपये गुडविल के लेकर आ रहा है। बेटा आपको इस क्वेश्चन में क्या करना है मैं आपको अभी बहुत आराम से समझा दूंगा, अभी मेरे साथ साथ आप चलते चलें बेटा। बाबू आगे बढ़ते हैं। आपको मेरे प्यारे बच्चों क्या बोलता है, आपको बोलता है value of stock and plant and machinery was to were to be reduced by 5%। तो REVALUATION का भी रोल आएगा बेटा। स्टॉक और प्लांट एंड मशीनरी को आपको 5% से कम करना है, कर देंगे बेटा। बाबू सी पॉइंट बोलता है provision for doubtful debt was to be created in respect of sundry debtor 375। एक प्रोविजन क्रिएट करना है डेटर पे 375 का, कर देंगे मेरे प्यारे बच्चों REVALUATION से वो भी। और आपको आगे बोलता है building was to be appreciated by 10%, और बेटा बिल्डिंग को 10% से एप्रिशिएट करना है। अगेन REVALUATION का बहुत बड़ा रोल है इस क्वेश्चन में।
आपको कहता है बेटा pass necessary journal entry to give effect to the arrangement, prepare P and L adjustment account और revaluation account, partners capital account and balance sheet of a new firm. मेरे प्यारे बच्चों सब कुछ तो पूछ लिया है इसने, आपसे क्या क्या पूछ चुका है बेटा, journal entry, revaluation account, partner capital account और बैलेंस शीट। और बेटा ध्यान रखना Revaluation Account का ये नाम पेपर में दे सकता है, profit and loss adjustment account. <clears throat> बाबू ये Revaluation का ही दूसरा नाम। बाबू क्वेश्चन तो मैंने पढ़ लिया, लेकिन मैं एक बात अब नहीं बता देता हूं आपको बेटा। जब मैं एसेट साइड देख रहा हूं इसमें बहुत सारी एसेट हैं, लेकिन क्या बैंक बैलेंस है? बैंक बैलेंस नहीं है बेटा। अब मैं आपको एक बात बिल्कुल अच्छे से क्लियर करने की कोशिश कर देता हूं। देखो अगर क्वेश्चन मुझे कहेगा कैपिटल कैश लाया, कैपिटल बैंक से लाया, कैपिटल चेक से लाया या कैपिटल नगद लाया, जैसा क्वेश्चन कहेगा वो तो मेरे को वैसा ही करना है। लेकिन अगर क्वेश्चन कुछ ना कहे तो बेटा कुछ प्रिजम्पशंस चली आ रही हैं बेटा, आपको वो प्रिजम्पशंस फॉलो करनी है। सुनो बेटा, इस बार ना बैलेंस शीट में कैश बैलेंस पता है मेरे प्यारे बच्चों मुझे, ठीक है ना, इस बार मुझे बैंक बैलेंस नहीं पता, ठीक है ना। और इसने बोला 7500 की कैपिटल के पैसे लेकर आया और थ्री हंड्रेड थ्री थाउजेंड के गुडविल के पैसे लेकर आया बेटा आपका नया पार्टनर, ठीक है जी। बाबू मैं कैसे मानूं, मैं अभी तक सारे क्वेश्चन कर रहा था बैंक से करता था अगर कुछ नहीं कहता था। मेरे प्यारे बच्चों कैश से तब करता था जब क्वेश्चन कहता था कैश लाया। लेकिन ये बात आज यहां नहीं सीख लो बेटा, अगर बैलेंस शीट में कैश दिया हुआ है तो बेटा मैं कभी नहीं मानूंगा कि मैं बैंक से कर रहा हूं। सुन लो बेटा, अगर बैंक बैलेंस दिया होता तो तो मेरे प्यारे बच्चों तो मैं बैंक से कर देता। क्या इसने बैंक बैलेंस दिया? नहीं दिया बेटा, तो मैं बैंक से करूंगा नहीं, प्रिजम्पशन चलती आ रही है बेटा, प्रथा है, ऐसे ही करते हैं आप। बाबू अगर कैश का बैलेंस पड़ा है तो हम मानेंगे कि कैपिटल और गुडविल भी कैश आया होगा, हम क्वेश्चन कैश से करेंगे, ठीक है। अगर बेटा क्वेश्चन में कैश और बैंक दोनों दिए होते तो तो आपकी मर्जी है बेटा, कैश मानना है कैश मान लो, बैंक मानना है बैंक मान लो। अब मैं बेटा एक बार ये बोल देता हूँ, सबसे पहले तो प्रायोरिटी देनी है बेटा, सबसे आपकी पहली प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए, क्वेश्चन में जो लिखा है वो बेटा आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। क्वेश्चन ने कहा कैश लाया बहुत अच्छी बात, क्वेश्चन ने कहा चेक से लाया बहुत अच्छी बात, कैश लाया तो कैश, चेक से लाया तो बेटा बैंक से एंट्री करेंगे। क्वेश्चन ने कुछ नहीं कहा, क्वेश्चन साइलेंट है, लेकिन बेटा आपको कैश बैलेंस दिया गया बैलेंस शीट में, तो बेटा आप किससे करोगे, कैश से करोगे। क्वेश्चन साइलेंट है मेरे प्यारे बच्चों, बैंक बैलेंस दिया गया तो क्वेश्चन आप बैंक से करोगे। क्वेश्चन साइलेंट है बेटा और कैश और बैंक बैलेंस दोनों दिए गए हैं, आपकी मर्जी है, कैश से करना चाहो कैश से कर लो, बैंक से करना चाहो बैंक से कर लो। तो ये बेटा एक नई बात थी जो मैं आपको सिखाना चाहता था। इस क्वेश्चन में बेटा सिर्फ कैश बैलेंस है।
तो बेटा क्वेश्चन किससे करेंगे? कैश से करेंगे। बाबू आज की क्लास में थोड़ा कोऑपरेट करना, मेरे गले में बहुत दर्द है, बोला भी नहीं जा रहा मुझसे, तो थोड़ा मैं स्लो बोलूंगा, चलते चलो बस आज। <clears throat> बेटा बढ़ते हैं आगे। इसने आपको journal entry, revaluation account, partner capital account और बैलेंस शीट के लिए बोला। बाबू मैं क्या कर रहा हूं, जर्नल एंट्री कुछ देर में प्रिपेयर करता हूं, जर्नल एंट्री के बिना क्वेश्चन करूंगा पहले, फिर जर्नल एंट्री बाद में कर दूंगा। मेरे प्यारे बच्चों मेरे पास स्पेस की कमी होती है, अगर मैं जर्नल एंट्री करता हूं बेटा तो बाकी सबके लिए जगह कम पड़ जाती है। तो सबसे पहले मैं revaluation account, partner capital, balance sheet कर रहा हूं। बाबू जर्नल एंट्री पाँच सात दस मिनट के बाद कर देंगे जब ये क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। लो प्यारे बच्चों देखना जरा आप फटाफट से। लो फॉर्मेट रेडी कर लेता हूं बेटा सबसे पहले। ऐसा हो सकता है बेटा बहुत सारे बच्चों का ये क्वेश्चन बिल्कुल ठीक हुआ हो, क्योंकि इस क्वेश्चन में कुछ खास नहीं था, लेकिन मैं फिर भी आप सॉल्यूशन मैच कर पाओ इसी वजह से ये क्वेश्चन कर रहा हूं। और बेटा जितने क्वेश्चन आप देखोगे ना, जितने क्वेश्चन आप सीखोगे, उतनी बेटा आपकी प्रैक्टिस और अच्छी होती जाएगी, उतना ही समझ में आता जाएगा कि क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है आपको। <clears throat> लो प्यारे बच्चों, अभी बेटा क्वेश्चन का कुछ भी लेवल नहीं है, बस मैं आपको ये बता देता हूं बेटा अभी तो इतनी मुश्किल मुश्किल रीवैल्यूएशन आने हैं, आप सोच भी नहीं सकते। आपको लग रहा होगा रीवैल्यूएशन में मुश्किल क्या हो सकता है, अभी देखना बेटा क्या क्या आएगा, आने दो बेटा धीरे धीरे करके क्वेश्चन को। तो बेटा लेवल बहुत बढ़ जाता है इस पूरे चैप्टर में, लेकिन ये चैप्टर करने के बाद इस पूरी बुक में बचता कुछ नहीं है बेटा। ये पूरी बुक बहुत खत्म नजर आती है बेटा, वो बहुत आराम से हो जाएगी अगर एडमिशन आपने ढंग से कर लिया तो। लो बेटा, लो बेटा मैंने फॉर्मेट रेडी करा, वर्किंग नोट नंबर वन। बेटा जैसे इन्होंने मुझे मैटर दिया ना कि ए और बी की ओल्ड रेशो टू रेशो वन है और सी वन फोर्थ शेयर के लिए एडमिट हुआ है, तो बेटा ऐसे केसेस में old ratio would be the sacrificing ratio. तो सबसे पहला वर्किंग नोट क्या है बेटा, ऐसे केसेस में ओल्ड रेशो ही सेक्रीफाइसिंग रेशो है, यानी कि टू रेशो वन ही मेरी सेक्रीफाइसिंग रेशो भी है। तो मेरे प्यारे बच्चों बैलेंस शीट में लेफ्ट हैंड साइड लिख देता हूं लायबिलिटीज, अमाउंट, एसेट्स और अमाउंट।
लो बच्चों फटाफट से स्टार्ट करते हैं बेटा। बाबू सबसे पहले बैलेंसेस को ब्रॉट डाउन करेंगे हम। लो लिखो फटाफट से, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। सबसे पहला काम मैंने आपको हमेशा यही सिखाया, सबसे पहले बैलेंसेस ब्रॉट डाउन होते हैं। तो प्यारे बच्चों ए और बी का बैलेंस ब्रॉट डाउन किया, उसके बाद बोलता है बेटा C was to bring 7500 as his capital and 3000 as goodwill for the 1/4 share in a firm. बेटा सी कैपिटल लेकर आया 7500, क्या कैपिटल का बैलेंस बढ़ेगा? बढ़ेगा बाबू, लिखना लेकिन बाय कैश, क्योंकि आपको बैलेंस शीट में कैश पता है बेटा। लो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैश से 7500 लेकर आया, कैश इन हैंड 600 था बेटा, कैश इन हैंड 600 था, 7500 और आ गए मेरे प्यारे बच्चों। और बोलता है बेटा 3000 गुडविल के भी आ गए। तो बेटा गुडविल के टाइम पर आप एंट्री क्या करते हो? Cash to premium for goodwill और premium for goodwill to the sacrificing partner. बेटा जब आपने करी cash to premium for goodwill तो बेटा कैश बैलेंस पड़ गया 3000 रुपीज से बेटा। और जब आपने एंट्री करी प्रीमियम टू बेटा सेक्रीफाइसिंग पार्टनर, तो बेटा आपने लिखा by premium for goodwill, by premium for goodwill, और बेटा कहीं ना कहीं सेक्रीफाइसिंग पार्टनर में ये 3000 रुपये बांट दिए। किस रेशो में बेटा? सेक्रीफाइसिंग रेशो में 2000 मिलेंगे ए को, बी को मिलेंगे 1000 रुपीज। तो प्यारे बच्चों क्या हमने जल्दी जल्दी से बेटा सॉल्व कर लिया? जल्दी जल्दी से। क्या किसी जर्नल एंट्री की जरूरत है? कुछ जरूरत नहीं है बेटा हमारे को, ये तो हमारी जिंदगी में मिथ चला आता है बेटा। टीचर लोग हमारे को क्या करते हैं, बहुत कमजोर बना देते हैं बेटा। हमारे को हमेशा आदत डाल दी जाती है जर्नल एंट्री की कि जर्नल एंट्री के बिना आप लेजर नहीं बना सकते, करते रहो जर्नल एंट्री। बेटा हमें खुद कमजोर बनाया है और हम बनते चले गए हैं बेटा, वरना बताओ मैं तो कोई भी जर्नल एंट्री नहीं करता, हर क्वेश्चन कर दूंगा, जो मर्जी ले आना बेटा, ठीक है ना, कोई जर्नल एंट्री नहीं करूंगा। देख लो मैं तो पहले ही बोल चुका हूं आपको, सबसे बाद में करूंगा जर्नल एंट्री। लो बेटा सीखते चलो, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए बेटर है। बेटा बोलता है value of stock and plant and machinery were to be reduced by 5%। Stock और प्लांट एंड मशीनरी को 5% से कम करना है। बेटा जब कर, कम करना है, एसेट को कम करना है, एसेट हमेशा डेबिट होती है। कम करना है तो बेटा कहां लिखोगे? क्रेडिट साइड टू साइड लिखोगे, और डेबिट किसको करोगे? Revaluation को। तो मेरे प्यारे बच्चों revaluation debit to stock to plant and machinery. लो प्यारे बच्चों फटाफट से लिख रहा हूं मैं, revaluation debit to stock and to plant and machinery. तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने क्या करा, मैंने Revaluation Account में पोस्टिंग कर दी, लेकिन आपको याद होगा मैं हमेशा बोलता हूं डबल पोस्टिंग इकट्ठे होनी चाहिए। तो बेटा स्टॉक को 5% से कम करना है, स्टॉक 10,000 रुपए का है, 500 से कम कर दो। मेरे प्यारे बच्चों मैं साथ ही साथ पोस्टिंग कर रहा हूं बैलेंस शीट में।
दस हजार का था, मैंने पांच सौ से कम कर दिया। फर्नीचर को बेटा कम करना है, नहीं सॉरी प्लांट एंड मशीनरी को कम करना है फाइव परसेंट से। बेटा सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का है, फाइव परसेंट से कम कर देना, फाइव परसेंट आएगा एट सेवन फाइव। तो मेरे प्यारे बच्चों हाथ तो हाथ एंट्री होनी चाहिए, double posting hand to hand करनी है, कोई गलती का स्कोप नहीं छोड़ना। सत्रह हजार पांच सौ रुपए का प्लांट एंड मशीनरी है, एट सेवेंटी फाइव कम करना है। लो बच्चों मैंने प्लांट एंड मशीनरी भी कम करके दिखा दिया। कहता है प्रोविजन बनाना है डेटर के ऊपर थ्री सेवेंटी फाइव का। बेटा प्रोविजन बनाना है, प्रोविजन इज अ लाइबिलिटी बनानी है बेटा, लाइबिलिटी हमेशा क्रेडिट होती है, बना दो। एंट्री क्या होगी, revaluation to provision for doubtful debt. तो मेरे प्यारे बच्चों पोस्टिंग कहां पर होगी, to provision for doubtful debt, to provision for doubtful debt. बेटा डेटर्स पे प्रोविजन बना दिया हमने थ्री सेवन फाइव का। तो प्यारे बच्चों लो हाथों हाथ पोस्टिंग करते चलो। डेटर्स कितने के हैं बेटा, <clears throat> डेटर्स हैं बेटा four eight five zero minus provisions <clears throat> minus provision for doubtful debt amounted to rupees three seven five. लो जी, लो बेटा मैंने एंट्री कर दी है बेटा, डेटर की भी डबल पोस्टिंग कर दी है। बढ़ो आगे, कहता है building was to be appreciated by ten percent. Building को मेरे प्यारे बच्चों दस परसेंट से बढ़ाना है, तो बेटा बढ़ा दो, दिक्कत क्या है, बिल्डिंग को बढ़ाना है, बिल्डिंग एक एसेट है, एसेट हमेशा डेबिट होती है, बढ़ाना है और डेबिट कर दो बेटा। एंट्री होगी बिल्डिंग टू रिवैल्यूएशन, तो बेटा Revaluation Account में पोस्टिंग होगी बाय बिल्डिंग। बाबू दस परसेंट से बढ़ाना है बेटा, बिल्डिंग पहले ही पच्चीस हजार रुपए की है तो बेटा पच्चीस सौ से बढ़ जाएगी। और हाथों हाथ बेटा डबल पोस्टिंग करते जाना। लो बेटा एसेट साइड में आपने पोस्टिंग करी बिल्डिंग, अब बिल्डिंग बेटा हो गई two seven five double zero की। पहले बिल्डिंग पच्चीस हजार की थी बेटा, पच्चीस सौ रुपये से बढ़ाना है, बढ़ा दी। और भी कुछ करना है, बस बेटा खत्म भी हो गया मेरे हिसाब से तो क्वेश्चन। लो फटाफट से बेटा हम क्या करते हैं, फटाफट से बेटा सारे अकाउंट क्लोज करते हैं। सबसे पहले Revaluation क्लोज होता है, highest total would be on both side. बेटा हाईएस्ट टोटल को दोनों साइड लिख दिया, इस अमाउंट को देख लो बेटा और बैलेंसेस निकाल लो। मैंने बैलेंस निकाल दिया, बैलेंस आया बेटा सेवन फिफ्टी और ये रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट है। नहीं भी पता लग रहा तो बेटा बैलेंस बांटो आप सिर्फ।
To partners capital account, to partners capital account बेटा किसमें किसमें बटेगा? ए और बी में ये प्रॉफिट बटेगा किस रेशो में बेटा? उनकी ओल्ड रेशो में टू रेशो वन, यानी कि 500 मिलेंगे बेटा ए को और 250 मिलेंगे बेटा बी को। लो प्यारे बच्चों Revaluation Account क्लोज। बेटा Revaluation Account में बैलेंस आया टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट और ये रहा पार्टनर कैपिटल अकाउंट। बेटा ये प्रॉफिट को ट्रांसफर कर दो, ट्रांसफर हमेशा साइड चेंज करके होगा बेटा और नाम बदल जाएगा, नाम आएगा रीवैल्यूएशन। तो बेटा आप लिखोगे क्या, बाय रीवैल्यूएशन 500 मिलेंगे ए को, 250 मिलेंगे बेटा बी को। लो प्यारे बच्चों क्या क्वेश्चन खत्म हो गया बेटा? बिल्कुल खत्म हो गया। बैलेंस कैरिड डाउन निकालो बेटा, टू बैलेंसेस कैरिड डाउन। कैसे निकलेगा बैलेंस? हाईएस्ट टोटल होना बोथ साइड। बेटा जो भी हाईएस्ट टोटल है दोनों तरफ लिख दो उसको, जो भी हाईएस्ट टोटल है। बेटा यहाँ तो क्रेडिट साइड में ही हाईएस्ट टोटल है 17,500, 11,250 और 7,500, हाईएस्ट टोटल होना बोथ साइड। और बेटा यही बैलेंस है क्योंकि कोई भी एंट्री इनकी डेबिट में नहीं है। लो बच्चों ये ही बैलेंसेस हैं बाबू, ये कहाँ जाएंगे? ये बैलेंस शीट में चले जाएंगे मेरे प्यारे बच्चों, लायबिलिटी साइड। लो लिखो फटाफट से कैपिटल। लो बाबू ए की कैपिटल 17,500, ये 11,250 और ये बेटा 7,500। तो बाबू मैंने टोटल करके बाहर लिख दिया है। अब वो एसेट्स वो लायबिलिटीज देख लो जिनके ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं आई। बेटा क्रेडिटर के ऊपर कोई एडजस्टमेंट नहीं आई तो बेटा सबसे पहले मैं क्रेडिटर्स लिख रहा हूं 32950। अब देखना बेटा बिल्डिंग बिल्डिंग आ गई बेटा, plant and machinery plant and machinery आ गई बच्चों, स्टॉक स्टॉक आ गया था बेटा, बाबू डेटर डेटर आ गए, cash in hand cash in hand आ गया, लेकिन बाहर नहीं लिखा मैंने अब तक। लो टोटल करो बेटा। लो बाबू अब देख लो बेटा, अगर बैलेंस शीट का टोटल बराबर आया दैट मीन्स आपने हर चीज बिल्कुल ठीक की हुई है। लो बेटा मैं देखता हूं बाबू मेरा आंसर बिल्कुल ठीक आया 69200। इस साइड का भी बेटा टोटल करो फटाफट से, आप जैसे भी टोटल करोगे आप वैसे कर लो, मेरा टोटल करने का स्टाइल बहुत अलग है बेटा, मैं बिल्कुल अलग तरीके से करता हूं।
चलो जी बेटा, Balance SheetCh का टोटल हमारा बिल्कुल बराबर आ गया, दैट मीन्स हमने क्वेश्चन बिल्कुल ठीक किया। अब रही बात जर्नल एंट्री की, फटाफट से जर्नल एंट्री कर रहा हूं बेटा, आप पोस्ट करके इसका सॉल्यूशन नोट कर सकते हो अगर आपसे क्वेश्चन नहीं हुआ, और अगर था हुआ था तो बेटा मैच कर लेना एक बार अच्छे से। रही बात जर्नल एंट्री की, बेटा जर्नल एंट्री मैं बहुत स्पीडी करूंगा बेटा। लो जर्नल एंट्री में वैसे भी आप पीएचडी क्वालिफाई हो चुके हो अब बाबू, ठीक है ना, पीएचडी पास कर लिया आपने जर्नल एंट्री पर। लो जर्नल एंट्री करते हैं फटाफट से बेटा, बिना फॉर्मेट के मत करना कोई भी जर्नल एंट्री, ना ही बिना नरेशन के। Wait for a single second. लो बच्चों, तो बाबू सी कैपिटल भी लेकर आया और सी प्रीमियम फॉर गुडविल भी लेकर आया है। मैंने क्वेश्चन ढंग से रीड किया है, तो बाबू फटाफट से कैपिटल लाने की entry, cash account debit to C's capital account being capital introduced by C, being capital introduced by C. लो प्यारे बच्चों, सी कैपिटल लेकर आया, कितने रुपए की? 7500। बेटा सी गुडविल भी लेकर आया 3000 रुपए की। लो करो एंट्री फटाफट से, cash account debit to premium for goodwill, cash account debit to premium for goodwill account, being compensation brings by C, being compensation brings by C. बाबू मैं कैश से एंट्री क्यों कर रहा हूं, मैंने लॉजिक बता दिया है आपको पहले ही। लो बेटा क्या करूं प्रीमियम फॉर गुडविल का, बाट खाओ बेटा। प्रीमियम फॉर गुडविल डेबिट किसका है ये? Sacrificing partner in a sacrificing ratio. मेरे प्यारे बच्चों किसको मिलने वाला है? ए को मिलने वाला है और बी को मिलने वाला है। To A's capital account, to B's capital account, being compensation distributed, Being compensation distributed. लो प्यारे बच्चों, कितना था अमाउंट? तीन हजार का अमाउंट था, सैक्रिफाइसिंग रेशियो टू रेशियो वन, दो हजार इसको मिलेंगे बेटा, एक हजार रुपए इसको मिलेंगे। कुछ और जर्नल एंट्री भी आई बेटा रीवैल्यूएशन पे, फटाफट से करता हूं बेटा। लो बच्चों, रीवैल्यूएशन पे एंट्री है, स्टॉक को कम करना था, प्लांट एंड मशीनरी को कम करना था, एक प्रोविजन बनाना था और बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना था। बेटा क्वेश्चन ढंग से पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैंने एक बार में क्वेश्चन को ढंग से पढ़ा था। तो बेटा Revaluation Account डेबिट, जो जो एसेट कम करनी है, तो मैं एसेट कम कर रहा हूं, स्टॉक कम करना था मुझे, मुझे कम करना था बेटा प्लांट एंड मशीनरी, और बेटा मुझे क्या करना था, मुझे बाबू प्रोविजन क्रिएट करना था। Being, being assets and liabilities revalued, being assets and liabilities revalued. मेरे प्यारे बच्चों मैंने जर्नल एंट्री कर दी, फटाफट से अमाउंट चेक कर लो एक बार। बाबू स्टॉक को मैंने कम करना कितना था बेटा, पाँच परसेंट से, पाँच सौ रुपये से स्टॉक कम किया था, एट सेवेंटी फाइव से प्लांट एंड मशीनरी को, और बेटा प्रोविजन क्रिएट कर रहे थे थ्री सेवेंटी फाइव के, सत्रह हजार पाँच सौ रुपये बेटा रीवैल्यूएशन में डेबिट हुए। बाबू बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना था, लो जी बाबू बिल्डिंग की वैल्यू बढ़ानी है, building debit to revaluation account, दस परसेंट वैल्यू बढ़ानी थी, बढ़ा दी मैंने, बीइंग बिल्डिंग रीवैल्यूड। लो बच्चों जर्नल एंट्री ये भी होगी, एक जर्नल एंट्री करना मत भूलना, रीवैल्यूएशन का बैलेंस कभी भी बुक्स में छोड़ा नहीं जाता, ये मैं पहले भी बात बोल चुका हूं, खत्म करो बेटा। क्रेडिट है पच्चीस सौ, डेबिट है सत्रह पचास, यानी कि क्रेडिट बच गया सेवन फिफ्टी, खत्म कर दो बेटा, डेबिट कर दो इसको सेवन फिफ्टी से और खत्म कर दो। Revaluation account debit to A's capital account और to B's capital account. Revaluation account को डेबिट कर दो बेटा, सेवन फिफ्टी बैलेंस आया था, मैंने खत्म कर देना है बेटा ओल्ड रेशो में। बाबू five hundred and two fifty being Revaluation profit distributed, being revaluation profit distributed. तो मेरे प्यारे बच्चों हमने Revaluation का प्रॉफिट भी बांट दिया, आप बैलेंस डिस्ट्रीब्यूटेड वर्ड यूज कर सकते हो बेटा। तो यहाँ पर हमारा जर्नल एंट्री के साथ क्वेश्चन फिनिश हो गया 57। आज का नया क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हम करने वाले हैं बेटा, एक मुश्किल क्वेश्चन होना चाहिए बेटा। तो मैं क्वेश्चन करने वाला हूं क्वेश्चन नंबर 62। बेटा मैं ना होमवर्क दे रहा हूं आपको दो क्वेश्चन, एक 56 और एक 60। बाबू क्वेश्चन नंबर 56, क्वेश्चन नंबर 60 करके आएंगे आप, और बेटा एक बार दोबारा से प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चन नंबर 62 की जो मैं आप कराऊंगा बेटा। क्वेश्चन नंबर 62 की प्रैक्टिस करनी है आपको जो मैं आप कराऊंगा। मैं रीड करना शुरू करता हूं। कहता है Shyam and Sanjay were in a partnership business sharing profit and losses in the ratio of two ratio three. Shyam और संजय पुराने पार्टनर है, टू रेशो थ्री बेटा उनकी ओल्ड पीएसआर है। Balance शीट दिया है मेरे को 31 मार्च 2021 को, क्रेडिटर दिए हैं बेटा, कैपिटल दी है, कैश इन हैंड दिया है बेटा, बैंक बैलेंस दिया है, डेटर दिया, स्टॉक दिया है, फर्नीचर दिया, बिल्डिंग दिया है। बेटा ना तो मुझे कोई UNDISTRIBUTED PROFIT पता, ना ही कोई UNDISTRIBUTED LOSSES, ना ही बुक गुडविल। तो Balance SheetCh ने कुछ भी नहीं दिया, लेकिन अगर मैंने बहुत अच्छे से देखा तो कैश भी पता है, बैंक भी पता है। अगर क्वेश्चन ने कुछ ना कहा तो गुडविल की एंट्री जिससे मर्जी कर देना बेटा, जिससे मर्जी कर देना कैपिटल की एंट्री। और अगर क्वेश्चन ने कहा कैश लाया तो कैश से करनी पड़ेगी, अगर क्वेश्चन ने कहा चेक लाया तो बेटा बैंक से करनी पड़ेगी। तो प्यारे बच्चों देखते हैं बहुत आराम से। कहता है on first of April 21 they admitted Shankar into partnership for 1/3 share in profit, future profit of the on the following terms. Shankar आ रहा है बेटा 1/3 शेयर के लिए, ठीक है जी। कहता है Shankar is to bring 30,000 as his capital and 20,000 as goodwill which is which is to be remain in the business. बेटा गुडविल लाया है तीस बीस हजार रुपए की और 30,000 की कैपिटल। कहता है ये सब बिजनेस में रिटेन करना है, यानी कि विड्रॉ नहीं करना बेटा। खैर हम अगर ना भी कहता तब भी हम यही करते हैं, लेकिन ये नहीं बताया कैश से या बैंक से। तो मेरे प्यारे बच्चों मैं बैंक से करता हूं हमेशा। चलो जी, स्टॉक और फर्नीचर को रिड्यूस करना है 10% से हो जाएगा, बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना है 15,000 से हो जाएगा, 5% प्रोविजन बनाने हैं डेटर पे बन जाएंगे बेटा। Unaccounted accrued commission income of rupee 2400 is to be provided for. करेंगे इसकी बात जब बनाऊंगा बेटा Revaluation. और बेटा बोलता है debtor whose dues were 4800 were written off as bad debt, paid 50% in settlement.
एक डेटर जिसको आपने राइट ऑफ कर दिया था लास्ट ईयर, आज कहता है पचास परसेंट दे गया सेटलमेंट में और बोलता है आउटस्टैंडिंग रेंट फोर्टी एट हंड्रेड, यानी कि इसका Revaluation मुश्किल है, बाकी तो सब आसान है, Revaluation थोड़ा तगड़ा कर रखा है इसका। और आपको कहता है show the P and L adjustment account, यानी कि revaluation account, partner capital account और opening balance sheet of a new firm. तो प्यारे बच्चों क्या जर्नल एंट्री कहीं कहीं नहीं, बहुत अच्छा बात करी इसने, पहली बार कोई अच्छी बात करी इस क्वेश्चन ने बेटा, आपको जर्नल एंट्री नहीं कही। और मैं तो चाहता हूं बेटा आए ना, क्यों आए बेटा, आसान चीज से क्यों करें हम तो मुश्किल से करेंगे बेटा। लो लो मेरे प्यारे बच्चों, और आप यकीन मानना अगर बिना जर्नल एंट्री के क्वेश्चन आया ना तो you have a edge over your competitors. जितने आपके दोस्त यार है ना उनके ऊपर आपको एज जरूर मिलेगा, मैं गारंटी बोल रहा हूं आपको, क्योंकि बेटा आधे से ज्यादा तो रट्टेबाज हैं, बिना जर्नल एंट्री के होगा नहीं, उनसे देख लेना चाहिए आप। लो बच्चों, लो बेटा, बात करने जा रहा हूं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू की। सबसे पहले फॉर्मेट रेडी कर लेते हैं, revaluation account, partners capital account. बाबू सारे पार्टनर के नाम लिख लो, श्याम, संजय एंड शंकर। लो बेटा, और क्या बनाना है हमारे को, balance sheet of a new firm. बाबू वर्किंग नोट नंबर वन, अगर आप देख रहे होंगे यार रेशो का रोल बिल्कुल खत्म हो चुका है बेटा। जो ओल्ड रेशो है 99% केसेस में वही सेक्रीफाइसिंग रेशो आ रही है। तो बेटा जो ओल्ड रेशो है वही सेक्रीफाइसिंग रेशो है, यानी कि two ratio three, two ratio three बेटा सेक्रीफाइसिंग रेशो है, क्योंकि नया पार्टनर सिर्फ वन थर्ड शेयर के लिए आ रहा है। तो सबसे पहले आपने मुझसे सीखा क्या है, कैसे क्वेश्चन स्टार्ट होता है, बाय बैलेंसेस ब्रॉट डाउन। बेटा सबसे पहले सारे बैलेंसेस को ब्रॉट डाउन कर लो, और मैंने कर लिया है बेटा three four zero five zero, three four zero five zero. बेटा आपको पता है ये चीजें सिर्फ कैलकुलेशन मुश्किल करने के लिए दी जाती हैं, ये अच्छी हरकतें कर रहा है टीचर। बाबू उसको पता है क्वेश्चन तो वो मुश्किल बना नहीं पाया, तो वो अच्छी हरकतें कर रहा है, जान के कैलकुलेशन मुश्किल कर रहा है। करने दो बेटा, जो करना चाहता है करे बहुत शौक से। चलो मेरे प्यारे बच्चों, कहता है शंकर तीस हजार रुपये कैपिटल लाया और बीस हजार रुपये गुडविल लाया। लो मेरे प्यारे बच्चों फटाफट से एंट्री करूं। कैपिटल लाया, मैं बैंक से एंट्री करूंगा बेटा। शंकर की कैपिटल बढ़ा दी मैंने तीस हजार रुपये से, हाथों हाथ डबल पोस्टिंग बेटा। कितना था बैंक बैलेंस? बैंक बैलेंस था बेटा वन वन नाइन टू फाइव। देख लो बेटा अच्छी हरकतें कैसी हो रही हैं। तीस हजार रुपए की कैपिटल लाया, बहुत अच्छी बात। कहता है बीस हजार का PREMIUM FOR GOODWILL लाया। एंट्री क्या करी होगी आपने? Bank to premium for goodwill, यानी कि बैंक बैलेंस इससे भी बढ़ेगा बेटा, बिल्कुल बढ़ेगा। और दूसरी एंट्री क्या करी होगी? Premium for goodwill debit to sacrificing partner. तो मेरे प्यारे बच्चों मैंने फटाफट से PREMIUM FOR GOODWILL को बांट दिया है sacrificing partner in a sacrificing ratio, यानी कि बेटा ट्वेंटी थाउजेंड को बांट दिया है मैंने टू रेशो थ्री में, यानी कि आठ हजार और बारह हजार। कहता है गुडविल बिजनेस में ही रिटेन करनी है बेटा, इस एंट्री से बिजनेस में ही रहेगी, कहीं निकली नहीं है। जब तक टू बैंक नहीं आएगा बेटा तब तक कहीं नहीं निकली, जब तक बैंक बैलेंस कम नहीं होगा। तो गुडविल हमने कहीं नहीं निकाली है बेटा, बढ़ते चलो आगे। कहता है स्टॉक और फर्नीचर को रिड्यूस करना है बेटा, स्टॉक और फर्नीचर एसेट है, कम करना है, क्रेडिट कर दो। That means revaluation to stock और टू फर्नीचर बेटा। लो जल्दी जल्दी सोचना है बेटा क्वेश्चन अब। तो टू स्टॉक करा मैंने, कितने से कम कर दूं? दस परसेंट से। मेरे प्यारे बच्चों अट्ठारह हजार का स्टॉक था, कहता है दस परसेंट कम कर दो, कर दिया। बाबू हाथों हाथ डबल एंट्री, मैं वेट नहीं करता हूं कि मैं अगला भी लिख लूं फिर करूंगा, नहीं वेट नहीं करनी बेटा, छूटेगा पक्का बोल रहा हूं वरना। बेटा फर्नीचर को भी कम करना है दस परसेंट से, करो बाबू। फर्नीचर है बेटा फोर्टी फोर हंड्रेड का, फोर फोर्टी कम कर दिया मेरे प्यारे बच्चों, और Balance SheetCh में कितना दिखा दिया three nine six zero. Forty four hundred में से फोर फोर्टी चला गया तो फर्नीचर आ गया थ्री नाइन सिक्स जीरो। बढ़ो आगे, बिल्डिंग को अप्रिशिएट करना है पंद्रह हजार से, एंट्री क्या होगी? बिल्डिंग डेबिट टू Revaluation, यानी कि बेटा बाय बिल्डिंग।
कितने रुपए से बढ़ाना है बेटा? पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाना है बिल्डिंग को। कितनी है बेटा पुरानी बिल्डिंग? चालीस हजार। तो अब मेरे प्यारे बच्चों बिल्डिंग हो गई पचपन हजार रुपए, बिल्डिंग हो गई बेटा पचपन हजार रुपए। लो बेटा मैं स्पीडी चल रहा हूं बहुत, बढ़ते चलो आगे। डेटर पे पांच परसेंट प्रोविजन बनाना है बेटा, बना दो। प्रोविजन बनाना है तो प्यारे बच्चों क्या होगा? प्रोविजन हमेशा लाइबिलिटी होती है, क्रेडिट कर दो। तो डेबिट क्या होगा? Revaluation. Revaluation debit to provision for doubtful debt, to provision for doubtful debt. लो बेटा कितने के प्रोविजन बनाने हैं? पांच परसेंट, फिफ्टी फाइव हंड्रेड पे पांच परसेंट प्रोविजन बनाने हैं। लो बेटा मेरे पास डेटर्स कितने हैं बेटा? फिफ्टी फाइव हंड्रेड के। मैं क्या कर रहा हूं? प्रोविजन को माइनस कर रहा हूं। लो बच्चों मैंने माइनस कर दिया, बढ़ो आगे। बाबू अब बोलता है दो बातें नहीं है। ई पॉइंट को चलो एक मिनट के लिए पेंडिंग छोड़ दो। ई पॉइंट मैंने पेंडिंग छोड़ दिया, मैं एफ पॉइंट पर आ रहा हूं। कहता है आउटस्टैंडिंग रेंट वाज फोर्टी एट हंड्रेड। बेटा आउटस्टैंडिंग एक लाइबिलिटी होती है, कहता है रेंट रह गया था आउटस्टैंडिंग, बाबू दिखा दो। बाबू लाइबिलिटी होती है, लाइबिलिटी हमेशा क्रेडिट होती है। एंट्री होगी revaluation to outstanding rent, revaluation to outstanding rent amounted to rupees forty eight hundred. हाथों हाथ double posting, outstanding rent amounted to rupees forty eight hundred. अब बढ़ते हैं बेटा पॉइंट नंबर ई की तरफ। मजेदार मजेदार, जो बच्चा कर पाएगा मेरी तरफ से हैट्स ऑफ है, उसको खुद से ट्राई करो एक बार। कहता है unaccounted accrued commission income of rupee twenty four hundred is to be provided for. मेरे प्यारे बच्चों पता नहीं इलेवेंथ कितने अच्छे से किया आपने, लेकिन मैं एक बात की चर्चा जरूर करना चाहता हूं। एक्रूड इनकम, ये क्या मतलब होता है एक्रूड इनकम का? मेरे प्यारे बच्चों वो इनकम जो आप अर्न कर चुके हो पर रिसीव नहीं हुई, income earned but not received. बेटा इनकम कमा तो चुके हो पर रिसीव नहीं हुई। एग्जाम्पल देने की कोशिश करूं आपको बाबू, मान लो आपकी दुकान है और आपकी दुकान है फुटवियर्स की, और एक कंपनी ने बोला, मान लो कंपनी का नाम है रेड टेप, रेड टेप ने बोला कि अगर आप हमारा एक लाख रुपए का सामान बेच दें तो हम आपको ना पांच परसेंट कमीशन दे देंगे। मान लो आप अगर हमारी कंपनी का एक लाख का सामान बेच दोगे तो हम आपको पांच परसेंट कमीशन दे देंगे और हमारा ऑफिशियल आपकी दुकान पे चेक करने आएगा। बाबू आप सामान खरीदते गए, रेड टेप से बेचते गए।
और बेटा मान लो आज उनका ऑफिशियल चेक करने आया, उसने देखा एक लाख का सामान बिक चुका है। तो बेटा हुआ क्या, पांच परसेंट कमीशन उन्होंने देनी थी, उन्होंने चेक कर लिया बेटा, वो कह रहे हैं कि आपको पांच परसेंट कमीशन हम पंद्रह बीस दिन में दे देंगे। तो बेटा पंद्रह बीस दिन के बीच में ही बेटा आपका फाइनेंशियल ईयर क्लोज हो रहा था, पांच दिन के बाद फाइनेंशियल ईयर क्लोज हो रहा था। लेट सपोज कि आज पच्चीस मार्च है बेटा, पांच छह दिन के बाद फाइनेंशियल ईयर क्लोज है और उन्होंने बोला है कि पंद्रह दिन के बाद वो आपको कमीशन देंगे। बेटा अब हुआ क्या बाबू, ये जो इनकम है ना ये अर्न तो हो चुकी है पर बेटा रिसीव्ड नहीं हुई। ऐसी इनकम को हम बोलते हैं एक्रूड इनकम। बेटा एक्रूड कमीशन है बेटा क्वेश्चन में ट्वेंटी फोर हंड्रेड। बेटा ऐसी इनकम जो कमा तो चुके हो पर बेटा मिली नहीं है, अभी मिल जाएगी मेरे प्यारे बच्चों। क्या ये एसेट होती है या लायबिलिटी? मेरे प्यारे बच्चों it is a asset for a business. ये बिजनेस के लिए एसेट है। क्यों बेटा? क्योंकि आप परफॉर्मेंस दे चुके हो बेटा, आपने बेटा रेड टेप के लिए जो करना था आप कर चुके हो, अब रेड टेप को कुछ करना है बेटा, उसको आपको पैसे देने हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों मुझे पैसे मिलने वाले हैं अगले दस दिन के बाद, और जब पैसे मिलने वाले हैं बेटा ये मेरी एसेट है मेरे प्यारे बच्चों, एसेट है और बेटा रिकॉर्ड करनी है। इसने कहा ना अनअकाउंटेड है, अनअकाउंटेड मतलब बेटा ACCOUNTS में कहीं नहीं दिखाई गई, तो दिखा दो ना मेरे प्यारे बच्चों। एसेट है ना, एसेट क्या होती है बेटा? ऑलवेज डेबिट। तो मेरे प्यारे बच्चों एंट्री क्या होगी? Accrued commission account debit to revaluation. यानी कि बेटा इसकी पोस्टिंग कहां होगी बेटा? By accrued commission, by accrued commission amounted to rupees twenty four hundred. और मेरे प्यारे बच्चों ये कहां जाएगी? एसेट में बेटा, एसेट होती है, मैंने कहा ना साथ साथ पोस्टिंग करना। तो बेटा मैंने रिकॉर्ड करा एक्रूड कमीशन ट्वेंटी फोर हंड्रेड। लो प्यारे बच्चों बढ़ो आगे, एक और बात करते हैं बाबू। एक और बात थी पॉइंट नंबर ई में, वो तो गजब ही थी बिल्कुल, उसका तो बेटा कोई मुकाबला ही नहीं है। बाबू बोलता है, और मुझे पता है बेटा आप सब अटक जाते हो, जहां डेटर का नाम दिखाई देता है वहां जान सूखने लग जाती है आपकी, पता नहीं क्यों बेटा, आपको लगता है कोई प्रोविजन कह देगा जान सूख जाएगी, कैसे करेंगे। बाबू जो मर्जी कह दे, क्यों डर रहे हो? चलो कहता है a debtor whose dues of forty eight hundred were written off as bad debt paid fifty percent in settlement. मेरे प्यारे बच्चों कहते हैं एक डेटर है जिससे आपने पिछले साल अड़तालीस सौ रुपए लेने थे, उस पिछले साल आपने उसे राइट ऑफ कर दिया, बैड डेट बना दिया। कहता है आज पचास परसेंट दे गया ईमानदारी ईमानदारी में। लो मेरे प्यारे बच्चों मैं समझाने की कोशिश करता हूं क्या होगा और हुआ क्या होगा लास्ट ईयर तक, ये बताता हूं। मेरे को बेटा स्पेस की रिक्वायरमेंट है बेटा, मैं ना रब कर रहा हूं ये लो।
मैं समझाने की कोशिश करता हूं इन अ मोस्ट डिटेल्ड वे कि हुआ क्या है बिजनेस में अब तक। बाबू लास्ट ईयर की बात है, आपने ना एक इंसान को सामान बेचा था उधार पे, debtor account debit to sales. आपने सामान बेचा था 4800 का, आपने जर्नल एंट्री की होगी बेटा, सामान बेचा बेटा, डेटर बुक कर लिया कि तेरे से उधार आना है। बेटा ये बेईमान हो गया था पिछली बार, इसने पैसे देने से मना कर दिए। आपने एंट्री करी bad debts account debit to debtor. बाबू क्या कह रहा था इसने, यही तो बोला कि डेटर आप राइट ऑफ कर चुके हो बेटा एज बैड डेट। मेरे प्यारे बच्चों ये कहानी है पिछले साल की, ये कहानी आप निपटा चुके हो। बाबू डेटर देखो, पहले आपने क्या करा, एसेट बनाया इसको कि आपसे 4800 रुपी लेने हैं। जब इसने नहीं दिए तो आपने इसे बुक से खत्म कर दिया बेटा, और आपने सारे लॉसेस बुक कर दिए बैड डेट के नाम से, और ये आपने सेल करी थी 4800 की। तो ये था मेरा एनालिसिस। पहले आपने एसेट बनाया, सेल करी, और बेटा उसके बाद एसेट को खत्म कर दिया क्योंकि उसने मना कर दिया मैं पैसे नहीं दूंगा, और आपने सारे लॉसेस बुक कर दिए बेटा बैड डेट के नाम से। मेरे प्यारे बच्चों आज पता नहीं उसके दिमाग में कहां से ईमानदारी आ गई और मेरे प्यारे बच्चों पैसे ले आया। वो कहता है 50% ले आया, और आज आया मेरे प्यारे बच्चों 50% दे गया। मैं तो कह रहा हूं मेरे प्यारे बच्चों उसकी ईमानदारी देखकर मेरी तो आंखों में आंसू ही आ गए। मैं रोने लग पड़ा कि तू ईमानदार कहां से हो गया। डेटर कह रहा कोई नहीं 50% तो रख लो, 50% फिर कभी दे दूंगा। इतनी ईमानदारी कहां से आ गई बेटा इसके अंदर। अरे छोड़ो बाबू छोड़ो, कहां से आई, तुम जर्नलाइज करो इसको बेटा। जर्नलाइज करना है, जब उसने मुझे 2400 रुपए दिए, इसका 50% दिए। ये कहानी बेटा पहले ही हो चुकी है, मुझे इसके बारे में नहीं बताना क्योंकि वो तो ये बोल चुका है इसको राइट ऑफ आप कर चुके हो, तो मैं तो कर चुका हूं बेटा, मैंने सब कुछ बता दिया कि क्या कहानी हुई है। बाबू कहता है आज 50% दे गया, यानी कि 2400 रुपए दे गया। और जब भी कुछ आता है बेटा, या तो कैश डेबिट या तो बैंक डेबिट, मर्जी आपके, जिससे मर्जी कर लो। मैं कैश मान लेता हूं बेटा इसको, कैश अकाउंट डेबिट। मेरे प्यारे बच्चों पैसे दे गया वो, कितने, 2400 रुपए। क्रेडिट किसको करूं, मुद्दा ये उठता है। सर अगर ये इलेवेंथ क्लास होती ना तो मैं बोल देता क्रेडिट कर दो bad debt recovered account, cash account debit to bad debt recovered account. बेटा बैड डेट रिकवरी हो गए 2400 रुपए के, पर बेटा मैं बैड डेट रिकवर्ड अकाउंट लिख नहीं सकता, गलत लिख रहा हूं, लिखने दो, लेकिन एक बार मुझे, मैं लिख नहीं सकता यहां पर। क्यों नहीं लिख सकता, समझने की कोशिश करना बेटा। बाबू ये बैड डेट रिकवर्ड अकाउंट कहां जाता है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड जाता, ये पी एंड एल अकाउंट की क्रेडिट साइड लिखा जाता बेटा। मेरी इनकम है 2400 रुपए, मैं दिखा देता बेटा। बाबू फिलहाल सोचो, क्या बैड डेट रिकवर्ड अकाउंट दिखाने के लिए आपके पास कोई पी एंड एल अकाउंट है?
बाबू कोई पी एंड एल अकाउंट नहीं है, आप तो बैलेंस शीट पे पहुंच चुके हो, क्वेश्चन ने आपको बैलेंस शीट दी। क्या बेटा कोई मेरे को दिखाने के लिए कोई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना सकते हो बाप? अब नहीं बना सकते बेटा, बन चुका होगा। आपको तो सीधा बैलेंस शीट दी। तो मेरे प्यारे बच्चों आप कहां से एडजस्ट कर दो इसको? रीवैल्यूएशन से। बेटा कोई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट नहीं है मेरे पास, आप क्या करो रीवैल्यूएशन से इसको एडजस्ट कर दो बेटा। बाबू वहां भी तो इनकम बनाते, यहां भी तो इनकम ही बनाई बेटा। क्रेडिट क्या चीज होती है? हर इनकम क्रेडिट होती है, नॉमिनल अकाउंट का रूल बोलता है debit all the expenses and losses, credit all the income and gain. बेटा बैड डेट रिकवर्ड अकाउंट लिखते तो भी इनकम थी, मैंने Revaluation Account में अगर क्रेडिट कर रहा हूं तो मेरे प्यारे बच्चों वो भी मेरी इनकम है। Revaluation Account में भी तो क्रेडिट साइड इनकम ही लिखी जाती है बेटा। तो बाबू मेरे पास पी एंड एल अकाउंट है नहीं लिखने के लिए, इसीलिए मैं इसको Revaluation Account से एडजस्ट करूंगा। लिखूंगा क्या? बाय कैश 2400, और इस 2400 रुपए का क्या होगा? कैश में जोड़ दो बेटा, कैश में जोड़ दो, हाथों हाथ गलती मत कर देना बेटा। बाबू देखो बैलेंस शीट में कैश कितना है। बाबू बैलेंस शीट में मुझे कैश दिया हुआ है सेवन वन जीरो, सेवन वन जीरो। तो मेरे प्यारे बच्चों मैं रब कर दूं इसको, मैंने क्लैरिफाई करने की कोशिश की आपको, मैंने रब कर दिया बेटा। बाबू मैंने आपको क्लैरिफाई करने की कोशिश करी, पता नहीं आप इन चीजों को रटते क्यों हो, मैं कुछ भी रटवाना नहीं चाहता। कैश है बेटा सेवन वन जीरो और बेटा बिजनेस में कैश आया है ट्वेंटी फोर हंड्रेड का, बैड डेट से रिकवरी हुई है बेटा, यानी कि बेटा कैश बैलेंस हो गया थ्री वन वन जीरो। क्या बेटा मैं हर चीज की पोस्टिंग कर चुका हूं? कर चुका हूं मे, मेरे प्यारे बच्चों। फटाफट से आगे बढ़ते हैं। ओल्ड रेशो टू रेशो थ्री है बेटा। चलो जी अकाउंट क्लोजर करो फटाफट से, फटाफट से सारे अकाउंट क्लोज करो। पहले Revaluation क्लोज होगा बेटा। हाई हाईएस्ट टोटल को दोनों साइड लिख लेना बेटा, हाईएस्ट टोटल दोनों साइड। आप अपना प्लस माइनस करेंगे, मैं अपना प्लस माइनस कर रहा हूं। आप अपना प्लस माइनस चल, चलाए रखें बेटा, मैं अपना प्लस माइनस कर रहा हूं। तो बैलेंस आ गया बेटा twelve thousand four eighty five, और इसको मुझे किसमें किसमें बांटना है? ओल्ड पार्टनर में, शाम और संजय में। टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, मेरे पास जगह कम है बेटा, मैं फिर भी लिखूंगा शाम और संजय। मैं थोड़ा नीचे आ गया बेटा, मजबूरी है, जगह नहीं है मेरे पास। तो शाम और संजय में बांटने हैं मुझे twelve thousand four eighty five in old ratio two ratio three. लो बेटा मैं टू रेशो थ्री में बांटने की कोशिश कर रहा हूं।
Four nine nine four. और मेरे प्यारे बच्चों आप अपनी कैलकुलेशन चलाए रखें, मैंने आपको मना करा है कैलकुलेटर का यूज आप भी नहीं करेंगे, मैं भी नहीं करूंगा। सेवन फोर नाइन वन। लो बेटा Revaluation का प्रॉफिट आ गया। मुझे पता है बेटा कैलकुलेशन जान के मुश्किल करी गई है इस क्वेश्चन की, करने दो बेटा, जो कर सकता है क्वेश्चन कर ले। तो मैंने क्या करा बेटा, श्याम और संजय में Revaluation का प्रॉफिट बांट दिया और बेटा पार्टनर कैपिटल अकाउंट को यहां पर पोस्ट कर दो by revaluation, by revaluation. Question ओछी हरकतों पे उतर आया बेटा, इससे मुश्किल नहीं बन पाया कुछ बेटा, तो ये ओछी हरकतें कर रहा है, करने दो प्यारे बच्चों, आप डरो मत इससे, प्लस माइनस ही तो है, कितना मुश्किल कर लेगा हम भी देख लेंगे बेटा, हम भी तो देखें कितना मुश्किल किया जा सकता है प्लस माइनस को। तो बेटा मैं बैलेंसेस निकाल रहा हूं टू बैलेंस कैरेट डाउन, आपके सामने मैं सारी कैलकुलेशन कर रहा हूं विदाउट कैलकुलेटर, और आप भी ऐसे ही करेंगे बेटा, कोई कैलकुलेटर का यूज नहीं होगा। लो जी, तो मैं कैपिटल लिख रहा हूं बेटा, capital of Shyam, Sanjay and Shankar. बाबू अब सबसे पहले कोई एसेट कोई लाइबिलिटी ऐसी भी होगी जिसपे एडजस्टमेंट नहीं आई होगी, वो लिखो बेटा। क्रेडिटर्स कोई एडजस्टमेंट नहीं आई, क्रेडिटर्स कोई एडजस्टमेंट नहीं है इसके ऊपर। फिगर है बेटा one two four three five. Asset side में देखो कैश इन हैंड मैंने कर दिया पोस्ट, बैंक बैलेंस मैंने टोटल नहीं करा क्या, ये रो लो जी कर दिया पोस्ट। बढ़ो आगे, डेटर्स ये रे, और बेटा स्टॉक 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 स्टॉक, और बेटा फर्नीचर फर्नीचर, बिल्डिंग बिल्डिंग, और बेटा ये एक्रूड कमीशन थी, इसकी भी पोस्टिंग करनी थी, कर दी थी बेटा। तो यानी कि हर चीज की पोस्टिंग हो चुकी है। बैलेंस शीट का टोटल करो बेटा, आंसर ठीक आना चाहिए आपका और मेरा। बाबू मैंने लाइबिलिटी साइड का टोटल करा, अब एसेट साइड का आप अपने तरीके से करो, मैं अपने तरीके से करूंगा बेटा, जैसे आपको आसान लगता है आप वैसे कर लो।
जी बिल्कुल ठीक है, हमारा बैलेंस शीट का टोटल बिल्कुल बराबर आया। दैट मीन्स बेटा हमने हर चीज बिल्कुल ठीक किया। तो प्यारे बच्चों जितने क्वेश्चन आप देखोगे मुझे करते हुए बाबू आपको उतनी क्लैरिटी आएगी कि मैं कैसे डबल पोस्टिंग कर रहा हूं, कितनी जल्दी जल्दी मैं एंट्रियों को घुमा रहा हूं, कितनी जल्दी जल्दी मैं टोटलिंग कर रहा हूं। बेटा ये चीज आपको सीखनी है मुझसे, ठीक है ना, कि आपको टोटलिंग बहुत फास्ट होनी चाहिए, ऑल्दो करेक्ट होनी चाहिए। चलो फास्ट तो दो मिनट लेट भी हो जाए चलेगा बेटा, ठीक है ना, लेकिन डबल पोस्टिंग भूलना मत। जैसी तेजी से मैं करता हूँ डबल पोस्टिंग वैसे ही आप सीख जाओ करना। बाबू क्वेश्चन विदाउट जर्नल एंट्री आने वाला है, ये मैं फॉर श्योर बोल रहा हूँ आपको। तो बेटा बिना जर्नल एंट्री की कि ज़्यादा प्रैक्टिस करना आपको। तो बाबू मैंने आपको आज होमवर्क भी दिए हैं, एक तो मैंने आपको प्रैक्टिस करने के लिए कहा है क्वेश्चन नंबर 62, आप इसको प्रैक्टिस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 56 एंड 60, ये दो मैंने होमवर्क दिए हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ये आपसे हो जाएंगे बेटा। तो हम 62 तक रेगुलर हर क्वेश्चन कर चुके हैं, बस हमारे 31 क्वेश्चन बचे हैं बेटा। अगले 5 से 6 क्लास का मैटर है तो हमारा एडमिशन चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो बच्चों आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, बाय बाय।